नमस्कार विलेज मीडिया सेंटर में आपका स्वागत है अभी हम एक ऐसे स्टॉल पे खड़े हैं जो जैविक खेती के लिए बहुत अच्छा परियास कर रहे हैं और आज के युग में जब फार्मिंग को लेकर के तमाम केमिकल्स ज्यादा उत्पादन के चक्र में लोग किसान है और इन्होंने जैविक खेती को अपनाया है और आज के डेट में इनका काफी अच्छा परचलन हो गया है को दुद पादन करते हैं किसानों को प्रमोट भी करते हैं प्रसिक्षित भी करते हैं आपका स्वागत है विलेज मीडिया सेंटर में आपका सुब नाम बता सब्सक्राइब है किसानों का थाव है कितने कर रहे हैं लग भग 70 चानन दौ prevalent कर अपके लुभ यहाँ और फेशव में कब्रडक्टि भी है आप एक अब करके बताएग क्या पतादन हुआ खाने में क्या अंतर है इसका बाहर हम बताएगë हम पहले तीन साल से खेती कर रहे थे जब शुरुवात की थ्यास से तीन साल पहले से तो उसमें पिछले साल हमने मटर का उत्पादन किया बड़ा मटर का उसके बाद समा का उत्पादन किया है उसके बाद देशी मक्का का उत्पादन किया वह अलसी है जिसको गाउं की भासा म देसी सीम है यह कमपोस्ट यह है रहे और यह गोबर से त्यार घंजी वामरित है उतमाद है जैसे ये घंजी बावनित इस दब्बा में भी सुखा खा बंद है ये पती कंपोस्ट है ये बिल ब्रसाइन है जो पोटास की बिकल्प में काम करता है पका हुआ बिल से त्यार किया जाता है पोटास की जगा इसी का प्रियोग हम लोग करते हैं पॉनि करते हैं चिर प्रणाव करते हैं जिवापनित के पितना सख करते हैं कांग करते हैं किरा प्रकोफ में बचने के लिए ये जीवा अमनित परदायों को ताकत परदान करने िघ के लिए जी वावनित का किवी खेति में वेना जीवावनित का झ्थी सम्भवी नहीं प्रेस लिए इसचल्षर्ण जिसका प्रीयोग और क्राइब करते हैं यह ैं यह जबाचस एक जिससे में यूरीया का बीकल्प है यह इसको तैयार करके बोधे पर युडिया के बदले इसका हम छिरकॉव करते हैं है ah flowering के लिए foreground के लिए यह सरजस है जिस पर छाच लिखा और चास से यह तेयार किया गया है इसमें इसको हम्लोग रशों बोलते हैं चाह पर लावर स्थ करने के लिए और पुल का विकास करने के लिए और फल का भी विकास करने के इसका चिर्काव तीन बार किया जाता है फ्लावरिंग एस्टेस से पहले फ्लावरिंग होने के बाद और फल होने के बाद तीन बार इसका एस्प्रे करते हैं इसका रियल्ट बहुत अच्छा आता है और यह हुमिकेसिट है जो कंडा से गोईठा स से तैयार किया गया इससे पोदों में जर्क का विकास बहुत तेज गती से होता है उत्रहीं उत्पाद के बारा अप इसके बारे में पता यह यह क्या है कौन सा कंद है यह अगर हम लोग को ट्रांस्प्लांट करते हैं तो एक गहर में या गाउंद में कितना केजी ये हो जाता हूँ अच्छा होगा तो यह पांच केजी से ऊपर जाता है पांच केजी तो बहुत यह बढ़ा गांट यह पोधे में किलो एक किलो इसाछ सफवाएशन से अधिक बगय प्राप्त की कि अधिक में चांदे अधिक अधिक हैं की लगाती तो लगाते हैं आप खुले खे त में या यह हम लोग के बगी स्टा कर दरा तो आपने देखा कि किस तरह से अजीत कुमार जी जैविक खेती कर रहे हैं और इनको काफी धन्यवाद हम देते हैं की आज क्यमलों लोक्त भीमार हो रहे हैं लमénजी नहीं हो रहा है अम इनका पोधा भी दिखाते हैं आपको आपे läuft में लगा हूआ है है तमाम तरह का चीज जो है आप आल्टी में कर सकते हैं और हमारे साथ किर्शी के जानकार भी है सुधानसु जी आप बताएए जैविक कोरिडोर जैविक खेती तमाम ऐसा हो रहा है इंप्लिमेंट लोग कम कर रहा है लेकिन आपके जिले में किसान बहुत एक्टिव हैं बहुत ऐसे किसान हैं जो हमें लगता है कि काफी उन्हों अपना पैसा खर्चा करके इसको अड़ाप्ट किया है आप क्या बोलतें इसके वारे में अविश्यक तो है तो कि इस तरह से राशाइनों का लगातार पर्यूंग बढ़ता जा रहा है उससे मेरी भूमी तो दूसित हो ही रही है जिसे लगातार अब उत्पादन भी करते ज रूगर और एक एनक परकार की बिमारियां जो ये पिक समंधिन बिमारियां से घर मिख़ती जा रही है इस बिमारियों से दूर होने के लिए आवश्यक है कि हम पहले आदमी कम खाके भी अधिक दिन तक जिविधा आज की स्थिति यह है कि अधे बोजन तो परड़ रहा है लेकिन हम लोग और श्टिकता नहीं है तरह तरह की बीमारी से ग्रसी थोड़ा है चलिए बहुत अच्छा है और दो दिवस यह जो मेला है इसमें आपका इस्टॉल लगा है बहुत किसान ले भी गये खरीद के आपसे आइटम चलिए बहुत बहुत धनिवाद हम आसा करते हैं कि आप तरक्की करिए और जैविक खेती बढ़े सबसे पहले तो आपके परिवार का स्वास्त अच्छा होगा आपके कुटुम्बों का स्वास्त अच्छा होगा इसी उदेश को ले करके सबको खेती करना चाहिए अजिए धनिवा